हेलो दोस्तों जै गंगे मता एक बार फिर से आप सभी का मुखेस हेल्प में स्वागत है और इस समय जो टाइम हो रहा है लगबग नो बचकर दस मिनट हो रहे होंगे और इस समय आप हरकी पॉड़ी से मागंगे के दर्सन कर रहे हैं और रात में हरकी पॉड़ी के जो द्रस्य हैं बहुत ही सुन्दर नजर आते हैं और आप देख सकते हैं यह एक छोटी सी वीडियो है आपको जो रात की जो हरकी पॉड़ी के द्रस्य हैं वो दिखाने के लिए तो दोस्तो इस समय आपको मागंगे के दर्सन करके बहुत ही अच्छा लग रहा होगा क्योंकि बहुत दिनों के बाद मैंने आपको रात के जो हरकी पॉड़ी के द्रस्य हैं वो दिखा रहा हूं और बहुत अच्छे द्रस्य हैं और सबसे अच्छी बात है इस समय घाट में बहुत कम भीड है तो काफी अच्छा भी लग रहा है और ठंडी-ठंडी हमाये चल रही हैं तो अभी चलते हैं कुछ प्रमुक जगे पर और वहां के दर्सन में आपको कराऊंगा एक छोटी सी वीडियो है सिर्फ आपको रात के जो दर्सन कराने के लिए क्योंकि लाइब मैंने करने की कोशिस की है लेकिन नेटवर्क का इसू बहुत ज्यादा रहता है यहां पर इस दर्सन कर सकें तो दोस्तों देख सकते हैं हालाकि काफी ज्यादा सिर्दालू इस समय भी यहां पर मौजूद है जबकि समय लबबक सवा नो बजे के आसपास का होगा और यह आप देख सकते हैं महिला घाट के द्रस यहां पर महिला घाट पर भी बहुत सारे लोग इसनान क कर रहे हैं और मैं भी काफी दिनों के बाद रात में हरकी पॉड़ी पहुंचा हूं तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं ब्रह्मकुन घाट के द्रस से हैं और ब्रह्मकुन घाट में भी कुछ रिद्धालू हैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं भी बहुत दिनों के बाद रात में हर्की पोड़ी पहुंचा हूँ और मुझे भी आज यहां पर आकर बहुत ही अच्छा लग रहा है तो दोस्तों मेरी आप से रिकर्ष्ट रहेगी अगर आप इसी तरह हरिद्वार और इसी केस की वीडियो देखना चाहते हैं अच्छी जानकारी पाना चाहत तो दोस्तों अब यहां के द्रस से आप देख सकते हैं और नई गाइडलाइन्स भी आ चुकी हैं और कल वीडियो आएगी फिर से एक बार हर्की पोड़ी के साथ साथ आपको कुछ और भी इंफॉर्मेशन कल वाली वीडियो में मिलेगी और फिलाल आज मैं सिर्फ यहां पर यह आया था कि रात में मैं आप लोगों को लाइब हर्की पोड़ी दिखाऊंगा लेकिन नेटवर्क की काफी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है इसकी विज़े से लाइब डिसकनेक्ट हो जा रहा है तो मैंने सुचा क्यों ना आप ल दर्शन सही से कर लिए होंगे तो एक बार चलते हैं मा गंगे की जल धारा के करीब अगर आपने दर्शन नहीं किये हैं तो मैं पास से आपको मा गंगे के जल को दिखाता हूं तो चलते हैं तो दोस्तो अब मैं ब्रमकुन घाट के पास कह सकते हैं ब्रमकुन घाट के सामने बैठ चुका हूँ और यहां पर आप मा गंगे की निर्मल जल धारा को देख रहे हैं और रात की समय जो जल है और भी सुन्दर दिख रहा होगा क्योंकि इसमें जो यहां आसपास की लाइट है वो इसमें पढ़ती हैं तो बहुत ही अच्छे दर्शन निकलते हैं और यहां पर आप मा गंगे के दर्शन कर सकते हैं हाला की जल में रेत की मात्रा अभी भी आ रही है और यहां पर आप ब्रह्मकुन घाट के दर्शन से देख सकते हैं तो दोस्तों उमीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ आगे सेर जरूर करें और आज की इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं आप सभी अपना ख्याल रखें और फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में जय हिंद जय गंगे मता